हेलो फ्रेंड्स, मैं Sony Sharma आप सभी का स्वागत करती हूं अपने YouTube channel पर। देखिए, 1 दिसंबर 2022 से एंट्री लेवल क्लासेस के लिए, मतलब नर्सरी, केजी और फर्स्ट क्लास के लिए जो ओपन सीट्स के लिए फॉर्म है वो भरे जाएंगे। जनरल कैटेगरी के जो फॉर्म है वो भरे जाएंगे दिल्ली के सभी प्राइवेट स्कूलों में। अगर आप अपने बच्चे का नर्सरी, केजी और फर्स्ट क्लास में जनरल कैटेगरी में एडमिशन करवाना चाहते हैं तो आप सभी के लिए ये फॉर्म है। 1 तारीख से ये फॉर्म भरे जाएंगे। और जैसा कि डीओई ने 21/11/2022 को सर्कुलर जारी करके सभी पेरेंट्स को, सभी स्कूल को ये बता दिया था कि जो फॉर्म निकलने की डेट है वो 1/12/2022 को होगी और जो लास्ट डेट है आप देख सकते हैं 23/12/2022 को होगी। और फॉर्म भरने के बाद जो फर्स्ट लिस्ट निकलेगी वो 20/1/2023 को होगी और सेकंड लिस्ट जो निकलेगी वो 6 फरवरी 2023 को। और फिर भी इन दो लिस्ट निकलने के बाद कोई सीट्स रह जाती है वैकेंट तो 1 मार्च 2023 को इसको लिस्ट निकाली जाएगी अगर कोई सीट्स बाकी रहती है तो। और एडमिशन का जो पूरा प्रोसेस है वो क्लोज़ कर दिया जाएगा 17/3/2023 को। सभी एडमिशन प्रोसेस है क्लोज़ कर दिए जाएंगे। और जनरल कैटेगरी के जो एडमिशन्स होते हैं इनके बाद ही EWS DG category के जो फॉर्म है वो निकाले जाते हैं। तो ये EWS DG category के फॉर्म नहीं है, ये जनरल कैटेगरी के हैं। अगर इस फॉर्म को भरने के बाद आपके बच्चे का नाम किसी लिस्ट में आता है तो आपको वहाँ पर स्कूल की प्रॉपर तरीके की फ़ीस देनी पड़ेगी, सभी तरीके की फ़ीस को पे करना पड़ेगा। और आज इस वीडियो में बात कर रहे हैं कि क्या इस फॉर्म को भरने के लिए कोई फ़ीस पे करनी पड़ेगी, कोई चार्ज देना पड़ेगा क्या? तो जी हाँ, बिल्कुल देना पड़ेगा। आप यहाँ देख सकते हैं आगे सर्कुलर में डीओई ने साफ साफ मेंशन किया है। यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ है only rupees twenty five non refundable can be charge from the parents as admission registration fee. The purchase of prospectus of the school by the parents shall be optional. DOE ने साफ साफ यहाँ पर मेंशन किया है कि ट्वेंटी फाइव रुपीज़ जो फीस है वो पे करनी पड़ेगी रजिस्ट्रेशन फ़ीस के तौर पर, और ये नॉन रिफंडेबल फ़ीस होगा, आपको वापसी नहीं मिलेगा। अगर आपके बच्चे का नाम आ, किसी स्कूल में नहीं आया, लिस्ट में नहीं आया तो आपको वहाँ पर ये फ़ीस ट्वेंटी फाइव रुपीज़ वापस नहीं की जाएगी, नॉन रिफंडेबल है। और दूसरा पॉइंट लिखा हुआ है, कई स्कूल क्या करते हैं प्रोस्पेक्टस आपको देते हैं ख़रीदने के लिए, आपको फोर्स करते हैं ख़रीदने के लिए, बट यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है। आपका प्रोस्पेक्टस ख़रीदने का अगर लगता है कि आपको ज़रूरी है तो ही आप ख़रीदिए, अदरवाइज़ यहाँ पे कोई भी आपसे फोर्स नहीं कर सकता है, ये ऑप्शनल है, आपको कोई ज़रूरत नहीं है प्रोस्पेक्टस ख़रीदने की। आपको केवल फॉर्म भरने के लिए जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस है वो पे करना पड़ेगा। प्रोस्पेक्टस ख़रीदना आपके ऊपर डिपेंड करता है, अगर आपको चाहिए उस स्कूल के बारे में जानने के लिए तो ले सकते हैं, अदरवाइज़ आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है प्रोस्पेक्टस ख़रीदने की। और ट्वेंटी फाइव रुपीज़, देखिए यहाँ पर एक और बात मैं क्लियर करना चाहूँगी, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ जो फ़ी है वो हर स्कूल में अलग-अलग आपको पे करनी पड़ेगी रजिस्ट्रेशन फ़ीस के तौर पे। अगर मान लीजिए आपने चार स्कूल में अपने बच्चे का फॉर्म भरा है एडमिशन के लिए, तो आपको अलग-अलग स्कूल में twenty five, twenty five, twenty five, twenty five rupees pay करनी पड़ेगी, मतलब सौ रुपये आपका वहाँ पर खर्चा होगा फॉर्म भरने के लिए। तो एक स्कूल में अगर आप फॉर्म भर रहे हैं तो आपको ट्वेंटी फाइव रुपीज़ लगेगा, और जितने भी स्कूल में आप भरेंगे ईच स्कूल आपको प्रत्येक स्कूल में ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ को पे करना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन फ़ीस के तौर पर। तो डीए ने साफ साफ मेंशन यहाँ पे किया हुआ है, आप चाहें तो पूरा सर्कुलर पढ़ सकते हैं, सारी गाइडलाइंस आप डीओई की यहाँ पर देख सकते हैं क्या है स्कूल के लिए हो और क्या है पेरेंट्स के लिए गाइडलाइंस। तो और मैं कोशिश करूँगी कि और भी जो भी इंपॉर्टेंट यहाँ पे कोई पॉइंट्स होगा इस एडमिशन को लेकर, नर्सरी Delhi Nursery Admission को लेकर कोई भी ऐसा इंपॉर्टेंट पॉइंट अगर डीओई ने मेंशन किया होगा तो मैं आप सभी को वीडियो के माध्यम से बताने की पूरी कोशिश करूँगी। और अगर कहीं आपको कोई डाउट होता है इस फॉर्म को भरने को लेकर तो आप मुझे कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं, मैं आपको वहाँ ज़रूर आपको आंसर देने की पूरी कोशिश करूँगी। तो इसी शब्दों के साथ आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए मिलती रहेगी। और इस जानकारी को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि आपकी एक छोटी सी जानकारी किसी का पूरा जीवन बदल सकती है। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।